नमस्कार दोस्तों, प्रधानमंत्री मोदी की मुश्किलें भी समझिए। इसे समझने के लिए केवल दो उदाहरण दे रहा हूं, ध्यान से सुनोगे तो बात समझ में आ जाएगी। पहला और बिल्कुल ताजा उदाहरण, क्या आपने इस बात पर ध्यान दिया कि Arunachal pradesh में चीन द्वारा घुसपैठ करके एक नया गांव बसा देने की जो अफवाह राहुल गांधी ने फैलाई थी, उस अफवाह का सोर्स क्या था? इसका उत्तर जानने के लिए ज्यादा मेहनत करने की आवश्यकता नहीं है। खुद राहुल गांधी ने ही अपने ट्वीट में यह बता दिया था कि उस अफवाह का सोर्स क्या है। दरअसल एनडीटीवी ने तीन चार दिन पहले यह अफवाह प्रसारित की थी, लेकिन देश के किसी अन्य चैनल या अखबार ने उसे महत्व नहीं दिया था, क्योंकि सच से पूरा देश परिचित है कि जिस जगह के गांव का जिक्र एनडीटीवी की अफवाह में है, उस जगह पर चीन उन्नीस सौ उनसठ से कब्जा किए है और दशकों पहले से वहां कई तरह के सैनिक असैनिक निर्माण करता रहा है। लेकिन इसके बावजूद हरियाणा के एक प्रमुख अखबार हरिभूमि ने एनडीटीवी की उस अफवाह को बेहद भड़काऊ शीर्षक के साथ अत्यधिक प्रमुखता से प्रकाशित किया। राहुल गांधी ने अपने ट्वीट में हरिभूमि में प्रकाशित उस खबर को ही अटैच किया था और उसी खबर को मुद्दा बनाकर प्रेस कॉन्फ्रेंस तक कर डाली थी। लेकिन आपको यह जानकर आश्चर्य होगा कि भाजपा के राष्ट्रीय प्रवक्ता, राष्ट्रीय सचिव तथा पिछली बार हरियाणा की भाजपा सरकार में तेरह महत्वपूर्ण विभागों के कैबिनेट मंत्री रहे चर्चित भाजपा नेता कैप्टन अभिमन्यु ही हरिभूमि अखबार के संस्थापक या मालिक हैं। अखबार के एडिटर इन चीफ भी यही महोदय हैं। अतः यह प्रश्न स्वाभाविक है कि एनडीटीवी द्वारा फैलाई गई जिस अफवाह को देश के किसी अखबार ने गंभीरता से नहीं लिया था, उस अफवाह को हरियाणा के दिग्गज भाजपाई नेता ने बेहद भड़काऊ शीर्षक के साथ अपने अखबार में प्रमुखता से क्यों छापा? यह प्रश्न इसलिए और अधिक गंभीर हो जाता है क्योंकि तथाकथित किसानों के नाम पर हो रहे बवाल का मुख्य केंद्र हरियाणा ही बना हुआ है। वहां स्थिति तनावपूर्ण ही बनी हुई है। ऐसी गंभीर और संवेदनशील परिस्थितियों में सरकार के विरुद्ध भाजपा के ही एक बड़े नेता के अखबार द्वारा खतरनाक अफवाह को फैलाने के मायने और मकसद आसानी से समझे जा सकते हैं। दूसरा उदाहरण, डॉक्टर subramanian swamy ने पंद्रह जनवरी को यह ट्वीट करके सनसनी फैला दी कि उद्योगपति अडानी की कंपनियों पर साढ़े चार लाख करोड़ का एनपीए है और लगता है कि देश के छह एयरपोर्ट खरीदने के बाद अडानी अब देश के बैंक खरीदने की भी तैयारी कर रहे हैं। हालांकि डॉक्टर स्वामी के इस सरासर सफेद झूठ के चिथड़े कुछ ही घंटों में उड़ गए थे, क्योंकि डॉक्टर स्वामी के ट्वीट के जवाब में अडानी ग्रुप ने ट्वीट करके जानकारी दी थी कि पिछले तीस वर्षों के दौरान हमारी किसी कंपनी पर कभी एक रुपए का भी एनपीए बकाया नहीं रहा है। अडानी ग्रुप ने अपने उस ट्वीट के साथ डॉक्टर स्वामी और उनके ट्वीट को टैग भी कर दिया था।
मैं उत्सुकता के साथ डॉक्टर स्वामी के जवाब की प्रतीक्षा करता रहा, लेकिन जवाब में कोई छोटा बड़ा सबूत प्रस्तुत करने के बजाय डॉक्टर स्वामी अपनी थोथी फूहड़ सफाई आए बाएं शाएं बयानबाजी करके देने में जुट गए। इस संदर्भ में उल्लेखनीय यह है कि दिल्ली और हरियाणा में तथाकथित किसानों के नाम पर हो रहे बवाल की आग में डॉक्टर स्वामी ने अपने ट्वीट से घी उड़ेलने का कुकर्म किया था, क्योंकि उस बवाल में शामिल बवाली लफंगों का गिरोह अडानी का नाम लेकर केंद्र की मोदी सरकार पर उलूल जलूल आरोपों को उछाल रहा है। अतः ऐसी संवेदनशील परिस्थितियों में डॉक्टर स्वामी ने सरासर सफेद झूठ को ट्वीट करने का कुकर्म क्यों किया? थोड़ी सी भी राजनीतिक समझबूझ वाला व्यक्ति आसानी से यह समझ सकता है कि अडानी से डॉक्टर स्वामी का कोई लेना देना नहीं है। अडानी को बहाना बनाकर वो निशाना प्रधानमंत्री मोदी पर ही साध रहे थे। डॉक्टर स्वामी की इस करतूत के मायने और मकसद भी आसानी से समझे जा सकते हैं। इसी प्रकार tandav Web Series को लेकर फैल रहे जनाक्रोश से prakash javadekar जैसे पूर्णतया जनाधारहीन नेता का बिल्कुल भी नुकसान नहीं होना है। इससे आग तो प्रधानमंत्री की मोदी की साख और धाक को लगेगी। आज ये दो उदाहरण यह स्पष्ट कर रहे हैं कि राजनीतिक कुरुक्षेत्र में प्रधानमंत्री मोदी की स्थिति उस महायोद्धा कर्ण जैसी ही है जिनके विरुद्ध पांडव तो लड़ ही रहे थे तथा कौरव भी उनके विरुद्ध जमकर षड्यंत्र रचने में जुटे हुए थे, क्योंकि दोनों पक्षों में कर्ण जैसा कोई नहीं था। कर्ण की स्थिति कौवों के समूह में राजहंस जैसी थी। Thank you very much. जय हिंद।